वेलकम टू ऑनलाइन फ्रेयश्टरी मैं हूँ धर्मेंद्र और फान्स इस वीडियो उम देखने वाले हैं स्पोर्स कारण टरफए या कहें स्पोर्स से लेटे्ट जितने भी आपके कोशिंस बनते हैं जितने भी आपके चीजें हैं जितने भी आपके भी तक स्पोर्ट्स होता है उसमें भी फैंड वो भी देखने वाले है और यह पार्ट वन है इसमें मैं सरफ आपको थोड़ा जो है नौलिज दूँगा इसके बारे में कि अप्च्वल में जो कब हो रहे हैं या ट्र्फिय हो रहे हैं वो एंग्सांस में आ रहे हैं आपने देखा होगा ऐसे सी MTS में एंग्सांस में आ रहे हैं बहुत सरे कोष्ञे ना चुका है अभी तक 24 या 23 चुप्ड हो छुकी है 24 चुप्ड हो मैं दूपर ड़ँश वो फर्स टाइम कहां पर और कब से स्टार्ट हुआ है तो फाइन्स वीडियो को जरूर देखेगा IRB, SSC और बैंक जितने भी एक्जांस में आप से करंट अफेर जरल अविरनेस पूछी आती है उनके लिए मैटपून होने वाली वीडियो चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को और स्टार्ट करेंगे कुछ इंपॉर्टन और हमारे एक्जांस में आने वाले करंट अफेर, स्पोर्ट के करंट अफेर जिसका पहला टॉफी है अजलान साहोंकी टूनामेंट तो यह जो है साउथ कोरिया ने 28 बार अडिशन था वो जीत लिया है साउथ कोरिया है अगली वीडियो रहेगी वो बहुत ज़दा डिटेल रहेगी और एक्जांस के परपस से हर पॉइंट इसमें भी और आने वाली वीडियो में भी इंपॉर्टन रहने वाला है फिर देखेंगे देबदर ट्रॉफी जो की एससेट है जो की लेट करती है किरकिट से इसमें इंडिया की ट्रॉफी जाने की इंडिया की जो बी टीम सी टीम जो है बुक हेलती इसमें ठीक है तो इंडिया वन इंडिया सी टीम जो है वन ही 46 नंबर वाला एडिशन था संस्क काम में इस में इंडिया ने इसे जीत लिया है ऐंडर 19 वर्ल्ड कप ने आए सी वर्ल्ड कप था तो उडर 18 का जो टिफरेंडिंग टीम थी ऑस्टेलिया फाइनल हमने जीता और इंडिया बीकम्दद फर्स कंटिटू टी विन दअंडर 19 वर्ल्ड कप सो जो फोर टाइम मतलब चार वार जो एंटर 19 वर्ल्ड का हमारी इंडिया जीच चुकी है चलिए आगे देखेंगे ऑस्टेलियर उपन जो खेल है उसका देखेंगे लोन टैनिस की बात करेंगे और यह बता दूँ मैं फ्रेंड यह बहुत ज़़ा जो थे वो केरोटियास केरोटियास मेरलीन थे इनके बारे में मैं आपको डेटेल होता हूँगा थोड़ी जब लास्ट का वीडियो रहेगा उस टाइम तब से लास्ट में इनके बारे में बताने वाले हैं रंजी ट्रॉफी टूनामेंट यह बी किर्किर की ट्रॉफी है यह बिदर वो जो है टीम जीती है और रंजी ट्रॉफी जीती टूनामेंट जो डेफेंडिंग टीम थी वो थी दिली अट दिली में जो है टूनामेंट हो था होलकर स्टेडियम में किया गया था कहाँ पर किया गया था हुलका स्टीडियू कहाँ पर इंदोर में और दिल्ली इसकी defending team थी किसनी था बिदर्ब ने जीता काउंसी ट्रोफी रंजी ट्रोफी यह आया है exam में दो से तीन बार world chess champions अभी तक exam में I think नहीं आया हुआ है लिखनी आ सकता है chess grants master विश्वानन जो है उन्होंने 48 अडिशन को जीत लिया है rapid chess world rapid chess championship थी यह title defending Russia जो था रशिया के world दिमीर फेडरोस को हराया था और देखे फ्रेंड इस chess में देखे शब्दा बली भी हम देखेंगे आने वाले वीडियो में हम ये भी देखेंगे किस sport में कितने player होते हैं फिलान मता दूंगे इस chess में जो है दो और एक खिलाडी होते हैं आगे देखेंगे आगे देखेंगे आई बी एस एफ world बिलियर्ड चेंपेजिब बहुत सरे strength जो होंगे ये बोलेंगे ये क्या है ये snooker है snooker मतलब जो हम एक table से होती है table पर हम इसनों कर एक लकड़ी होती है उससे baller रखी रहती है उसको हम holes में डालते है ठीक है तो यहां पर important thing क्या है हमारे इंडिया के जो हैं दुर 18 में जो हैं जीते हैं पंका जड़वानी नाम है इनका तीम जो थी नावी तवान ठीक है उसमें 17 का था दोहा long up जो है ठीक है 150 up होता है ठीक है एक long up होता है दो पिरकार के होते हैं तो long up 150 और 150 में long up और 150 दोनों में अड़वानी ने जीता और 17 में भी 150 up में अड़वानी ने जीता लेकिन 17 के long up में Mike रशल ने जीता था ध्यान रखिएगा आगे दिखेंगे इसका पूरा नाह होता है The International Billards and Snougar Federation ये एक्जाम में आ सकता है इसलिए मैंने बताया आपको आप कुछ ट्रॉफी देखेंगे और ट्रॉफी के जो कब से स्टार्ट होई वो देखने वाले हैं पंजी ट्रॉफी स्टार्ट हुई 1934 से दुलिप ट्रॉफी हुई 1961 से और 62 ठीक है इरानी ट्रॉफी हुई किर्किट की है ये भी वह भी 1959 से और आप सोच रहें के उनसट सौर साथ दोनों में कैसे हो सकती है ये ऐसा सुकती है माल ने जे दिसंबर चल रहा है उनसट का और वो खतम होता थे जन्वरी आ गया 1960 का तो ऐसे होगा ठीक है और देवदार ट्रॉफी भी स्टार्ट हुई 1973 से 1974 ओके बुझे हजारे ट्रॉफी जो है वो दुयार तीन से दुयार दो के बीच में खेली गई या स्टार्ट की गई फिर उसका देखने वाले होकी जो 19 उसका विंक्टन कफ इसको कहेंगे विंक्टन कफ 9800 चन्मिल स्टार्ट हुई MCC मुरुकपपा गोल्ड कफ जो है वो होकी का कफ है वो भी 19 1901 और 1902 दोनों ही यहाँ पर माना जाते हैं अगर एसरे पर आपको एक आप्शिन आएगा वहाँ पर एक ही लगाना है सुब्रों तो कफ जो है वो फुट्वाल का कफ है अब फुट्वाल पर आ गए है 1960 में स्टार्ट किया गया दुरंदर जो कफ है वो भी स्पोर्ट है वो भी 1888 को स्टार्ट किया गया संतोस टॉफी है 1941 से स्टार्ट किया गयी रोवर्ट कप जो है वो 1800 स्टार्ट किया गया अब कुछ इंटरनेशनल लेवल के गेम्स की बात करेंगे डेबिस कप जो है इसको टैनिश कप होता है मैंस कप है वो और वो 1900 से आज स्टार्ट हुगा फेडरिश फेड कप की बात करें तो टैनिस बूमेन की बात करें उसमें तो ये आता है 1963 में स्टार्ट हुआ वेंक्टम कप की बात करें तो 1923 में स्टार्ट हुआ बूमेन का यहागे चलेंगे और हम देखेंगे games first last और next मतलब game पहला कब हुआ कहा हुआ कौन इसकी host team थी last year अभी recently हुआ है वो कब हुआ किस जगह पर हुआ और next कब हुने वाला है और कौन host करने वाला है तो Olympic Games की बात करें तो यह start हुआ था तो शैन में अथलिक ग्रीक से start हुआ था last year खेला गया है दूर 16 में रियोडू चैनिया जैनेरियो ब्राजील में अगला खेला जाएगा दूर 20 में टोक्यो जापान में और जापान इसकी कह रहेगी host टीम रहेगी host रहेगा जो भी last वाला मैं आपको बता रहा हूँ मतलब किसी भी देश का नाम बता रहा हूँ तो वो host है ठीक है अगला है कोमल वेल्थ गेम 1930 हैमिल्टन कनाड़ा और ये next जो जीता है 2018 का बो जीता है कुइंस लैंड आस्ट्रीन जीता है और 22 का होने वाला है ब्रिमिंगम युनाइटेट किंडम है युके में होने वाला है एशियन केप की बात करें तो ये हमारे इंडिया से स्टार्ट हुआ है और ये स्टार्ट हुआ था निव डेली से और जीता था उसको अभी फिलाल में जीता है जकार्टा इंडोनेश है ठीक है इसके बाद जो है आप जो next होगा हाब होगा हैंग गोजो आव चायना में लका होगा चायना में होगा उस टीम होगी चायना अब फर्स्ट ओकी फिर भी आम यह पर देखने वाले हैं यह थोड़ी सी लाइन जो बड़ी हो गई है और कुछ और भी जो ओलंपिक हैं आप देखने हैं बाकि लेकिन मैं आपको में कहा हुए फिनों चंग साउथ कोरिया में होई और अगला होगा दर्बाइस का बिजिंग में होगा चाइना अफ्रो एशियन कब जो है द्वियर तीन का तीन में स्टार्ट हुआ है इदराबाद में हुआ था पहला और अभी इसका कोई सोर्स नहीं है कब होगा अगर मुन गे यान साउथ कोरिया में हुआ अगला होगा द्वियर नीस में जो होगा बुहान चाइना में होगा ठीक है अगला देखेंगे फिर उसके बाद यूथ-उलम्फिक है यानि समर्ट की बात करें तो यह 12,19 ऐस में आजिना में आजिना में होगा द्वियर बाइस का स्वीजर्रेंड में है 2016 का जीता 9 मिन अगला देखिए वरlड कप 1975 में स्टार्ट हो इंग्लین के वेल्स जो हैं वहां से स्टार्ट हुआ कोशिन आ चुका है और यह आपको किस इससे बड़ा ग्राउंड कौन सा है इस लंदन लोर्ट्स का सबसे बड़ा ग्राउंड अ उन्हें नहीं जीता है और पिछले बार host team ती उसलिय है उन्हें नहीं जीता तक 2015 में इससे पहले जो इंडिया थी host team फिर उससे जीता तो जी थोड़ा क्या है एक कली बन गई है कि जो host कर रहा है वही जो है गेम को जीते रहा है लिके 2019 का England बता ही दिया है लिके अगली लाइ में रशिया में हुआ 22 में कतर में होगा बुमेन की बात करें फुड़ वर्ल्ड कप की 2015 कनाड़ा में हुआ और 2019 का फ्रांस में होगा ठीक है तो यह हुआ अगला देखेंगे यहां पर सारे गेम्स आपको लेके हैं यह आपको ध्यान रखने है दुयार 14 दुयार 15 यह सेंट इसमें 13 में होगा 12 16 में फ्रेंस में हुआ था इसके बाद साउथ इस्वा में गेम्स की बात करें 12 16 में गुहाटी और शिलॉंग में हुआ और 2019 में काटमंडू नेपाल में हुआ उसके बाद मैं देखिए स्टार्ट हुआ 1984 में ये काटमांडू नेपाल से ही स्टार्ट हुआ थे और अभी जो 2019 का होना वो भी नेपाल में ध्यान लखे का कहा से स्टार्ट हुआ कहा पर ये अभी तक है उसके बाद 2017 के हैं दो 2017 के गेम्स आ गए हैं अब देखने वाले हम जो most important annual tennis tournament है इसकी बात कर रहे थे हम जिसमें तीन गेम होते हैं तीन गेम कौन कौन से होते हैं जो बहुत ज़्यदा popular है और जो होता है कब से कब तक होता है ये होता है इसका color change कर लेते हैं ऑक ये यहाँ पर क्या है जन्वरी के बीच में मंत में होता है फ्रेंच ओपन जो होता है मई टू जून होता है विवल्टन जो होता है जून टू जूलाई होता है और यूएस ओपन जो होता है अगस से सेप्टेमबर होता है ठीक है तो ये जो है important है tournament tennis के हैं आगे जो है बात करने वाले Australia open tournament की most Australia open tournament signal title किसने जीता है मेंस मैं कैटेगरी में रोजर फैडड़ने किसने जीता है रोजर फैड़ने जीता है जो कि country का सुझेलेंड के हैं और च्छे बार जीच चुके हैं okay men's की बात करें यहां पर तो यह मैंस में यहां पर जो है player Andre Agassi है तो इन्होंने United State के UAS के है यह इन्होंने चार बर जीता है women की बात करें तो Serena Williams जीता है यह साधवार जीत चुकी है ठीक है यहां पर दिहान दीजेगा यह अगला देखते है most Australia open single title जो है women's और women's की जो है अभी recently 2019 का किसम जीता है वो बता देता हूं मैं आपको women की बात करें तो women में champion रही है कौन रहा है champion भी champion नावमी ओसाका ठीक है नावमी ओसाका रही और यहां पर बात करें आपर किसकी champion कौन है इसका men's की single की बात करें ओके एक में टुक जीए ओके यहां पर ओके यहां पर नेम दोड़ा एक चीज़ा लग रहा था इन इन आ रहा था इसलिए दिखे दें नुवाग जो जोकोबिच क्या जोकोबिच है यह नोगाब जोकोबिच है ठीक है runner team था runner वंदा था runner जो player था बोता राफिल नडाल ठीक है नेश देखें मोस्ट फ्रेंच उपन सिंगनल टाइटल कि इसनी ता सबस्यता जो है राफिल नडाल ने जीता है कांके है स्पेन के बारा बार जीच चुके हैं यह ओके और अगले है मेंस के ही बिजोन बोर्क ठीक है सुड़ान के हैं और यह छ बार जीच चुकी है आगे देखेंगे इसके बाद हम देखते हैं विनर टीम राफिल नडाल जो हमारा जो पहला घेम था उनके बारे मुझे बता दे राफिल नडाल जो है स्पेन के हैं और स्पेन की बार इसको जीत लिए है कि इसको राफिल डडाल ने इसको जीता ओके रनर थे दो मीनिक थे जो कि ऑस्ट्रिलिया के थे इन्हों ने जो है जो राफिल डडाल थे 33 एर के हैं और ये विकम दा फर्स्ट ऐसे पिलियर ने जो 12 सिंगल टाइटल जो है ग्रैंड स्क्लैम जीत चुके हैं ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं तो आप लोगों को लग रहा है उपर कुछ और बता रहे हैं नीचे कुछ और बता रहे हैं तो फिकिंगे यह अपडेट मैं कर रहा हूं आपको फिलाल में अपडेट है वो आपको यहीं पर है और यह important है जानने वाली बात है अब बात करें किसकी women single title की बात करें तो देखिए women single title में Australia की आशेहलिंग वैर्टी जो है वो जीती है और अपती मार्केटा थी और यहां पर वंडर गुर्षवा ठीक क्रेस रिपब्लिक जो है उसने शीज नाव दा फ़र्स ऑस्टिलियन ऑस्टिलियन बेन सिंगल टाइटल एट रॉनाल्डो रॉनाल्ड ग्रोस सिंस मार्गरेट कोटिन ओके यह इंप इंपॉर्टन नहीं है इतना आगे चलेंगे बही ओके मैंस डॉ में बात देखे जो उस्टिलियो ऑपन होता है उसमें पांच अलग लग तरीकी होते हैं एक तो सिंगल में एक सिंगल बुमें मेंस डबल और मिक्स ठीक है यह पांच तरह की केडिगरी होती है ध्यान रखेगा टैनिस में ओके तो यहां आपर पांच ओकी बात कर रहें आब मीज जो भी जर्मन के है रनर थे दो ब्यक्ति होंगे इसमें ध्यान रखेगा यहाँ पर J. Chaddy है जो भी फ्रांस के और यहाँ पर फ्रांस के है Martin मुमेंस डबल की बात करें तो यह विनर टीम थी कौन थी केटी वाबोस हंग्री की और मेल डिन नोवी जो है French की थी France की थी रनर टीम की बात करें तो दो न इन गींच जो की China की है चाहिन याद रखी कैए ध्यान रखीगा और यह एकसाम में आ च управा है ठीक है जीहन शाय या जो है भी चाहिना की थी दोनों के दो नहीन की यह बूमेंस के double की बात हो रही तिसलिए अब mix double की की बात कर लेते हैं यह exams में इतना दना नहीं आता है लेकिन फिर भी friend आप से पूर्श सकते हैं ओके winner team रही थी जो है Chinas और Crotia जो रही है ठीक है तो China की जो है Chinese जो है Letisha Chan इन का नाम है ठीक है और अगले हैं जो हैं इवान डोगिक, इवान डोगिक हैं जो की क्रोश्या की है, रनर टीम जो थी वो क्रोश्या की थी, क्रोश्या की काकर मेट पविक और ये वक्ती इनके अगले वक्ती थे, ये वक्ती थे, का गवरियो डेवर रॉक्स की, एक मेल होते हैं इसमें, डबल मै सिंगल टाइटल जो है यहाँ पर अभी मैं बता दूं किसने जीता है अब पहले वाले आप सोच रहे होगे भी साथ लिखाता पहले किसी में छह लिखाता किसी में चाल लिखाता अब मैं आपको यह बताना रहा हूँ यह 19 की अपडेटिड है वो 2018 में अगर आपको बुशिक ह दिया कि मैंस की रूजर फ्रेडरिस उजलेंड की है अठाट वर जीत चुके है यह ग्रेंड स्लम मैं जो मैं में बात हो रहे हैं पीटर सैपरेड शंपरास है यूनिटि स्टेट की साथ वर जीत चुके हैं ऑक इसमें में मार्टिन नवरो टीर वालो पिकिटिव लूफ आंध्यान रखिएगा किसी भी जगह पर आगे बात करने वाले वाई सिंगल में सिंगल में बात करने वाले मेंस की बात करने वाले सिंगल विनर की बात करने वाले हैं तो यह जो है यहाँ पर हमने बात करी थी विमल्डन की बात करी पहले वोस्टिल उपन चल ला था बिमल्डन पर आ गए हैं ओके बिमल्डन पर देखे यहाँ पर विनर टीम जो है वो मेंस में 2019 की बात हुरी है 18 में हमने देखा भी 2019 की बात हुरी है नोवाक जोकोबिच है सर्वी यह का भी तो सिमोन है प्लेस है ध्यान रखेगा और रणर थी यूएसे की यह रोमेनिया की है यह है सिरना विल्यम यूएसे की है मेंस सिंगल की बात करें यहाँ पर मेंस देखे हमने मेंस सिंगल की बात कर ली सिंगल हो गया और यहाँ पर मेंस में आभी हमने single की बात करी हम यहापर double की करेंगे किसकी बात करेंगे यहापर double की बात करेंगे दो वेक्ति खेलेंगे तो देखी यहापर Columbia यू थी उसने जीता और France हरा ठीक है Colombia में Jonas Sebastian Cablez ठे ऊक और Columbia से एक prostit थे Robert France ठीक है और हरा कौन था निकोलास ठीक है और एडो वूट जिदे की इनका नाम तोड़ास है रोजर से आद रखेगा एडो रोजर ठीक है रोजर वेलसले ठीक है इसके बाद बुमेंड डबल की बात करें तो देखिए इसकी बात है पांच काटिगरी होती है तो पांच तो देखिए बिसक्स करेंगे हैशिस शुबेस जो चाइनीज है और हराय के सको था हराया था या डबल की बात हुआ तो यह कर वेक्ति की बात करेंगे बरबोसा स्टीकुबा ठीक है ओके और यहाँ आपर हरा कोन हरा था गबरियला डेवरोगी दीक है और चीट और इसकी यह को रहाए है सू यफान चाइ हैं और इसके बाद देखें रोबर्ट जो हरुक टीम थी या कहें इसकी रनर टीम थी रोबर्ट लिंट्स टेडिट ओके इसके बाद है जलेना ओस्टाफ पेंड को ठीक है तो फ्रेंड ये थी वीडियो जो की अगर आपको ये वीडियो पतना आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा अभी तक इस वीडियो का आपने शेर नहीं किया है तो प्लीज शेर कीजेगा क्योंकि share करना बहुत जरूरी है अगर share नहीं करेंगे तो friend मेरी महनत मुझे देखिए अगर आपको लगा है कि हाँ थोड़ी बहुत महने महनत करिए प्लीज इस वीडियो को like करिए share करिए और अभी तक subscribe नहीं किया subscribe करने के bell का icon जरूल दबाईगा जिसके आपको join notification जलते जल मिल जाए second video आएगी second video के बाएर में थोड़ा मैं आपको overview देता हूँ first of all हम जो वीडियो कराएंगे उसमें आपको only 2019 में हुए games करेंगे okay उसमें अभी Asia game ने include नहीं किया इसमें लिकिन हम Asia game भी include करेंगे ठीक है उन MQs को करेंगे लगबख 50 MQs मैं कराने वाला हूँ जो कि important रहेंगे आपके exam की density से okay और हाँ कुछ दकी एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ देखे गेम्स में कितने player होते हैं कितने player होते हैं ठीक है बो भी हम देखेंगे games में actual में कितने player होते हैं चीज़ों को भी देखने वाले हैं और फ्रेंट अगरे वीडियो अच्छे लगी प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए का थैंक ये फिर बाचिंग दिस वीडियो बेस्ट आपके exam के लिए आपकी result के लिए